Balto एक ऐसा नाम है जो हमेशा के लिए इतिहास में दर्ज हो गया है। वह एक SiberianHusky कुत्ता था, जिसने अपनी बहादुरी और नायकत्व से न सिर्फ अलास्का, बल्कि पूरी दुनिया का दिल जीत लिया। Balto की कहानी 1925 में हुई एक ऐतिहासिक घटना से जुड़ी है, जब उसने और उसके साथियों ने अपनी जान की परवाह किए बिना एक जीवन रक्षक मिशन को सफलतापूर्वक पूरा किया। इस मिशन ने उसे एक राष्ट्रीय नायक बना दिया और उसकी वीरता को आज भी याद किया जाता है। 1925 में अलास्का के एक दूर दराज शहर नोम में एक गंभीर डिप्थीरिया महामारी फैलने का खतरा था। डिप्थीरिया एक घातक संक्रामक बीमारी थी जो बच्चों को अधिक प्रभावित करती थी और बिना इलाज के यह मौत का कारण बन सकती थी। उस समय नोम शहर के पास डिप्थीरिया के इलाज के लिए कोई प्रभावी दवा नहीं थी। इस बीमारी को फैलने से रोकने के लिए सीरम की आवश्यकता थी, लेकिन इस जीवन रक्षक दवा का स्टॉक खत्म हो चुका था। सीरम की आपूर्ति अलास्का के अन्य हिस्सों से आनी थी, लेकिन उन दिनों की बर्फबारी और बर्फीले तूफानों ने शहर से बाहर निकलने की सभी राहें बंद कर दी थीं। इस गंभीर स्थिति में एकमात्र रास्ता जो बचा था, वह था स्लेड Dogs द्वारा एक लंबी और खतरनाक यात्रा करनी थी। यात्रा इतनी कठिन और खतरनाक थी कि कई कुत्ते और उनके मालिक इस यात्रा के दौरान दम तोड़ सकते थे। लेकिन इस कठिन मिशन में Balto और उसके साथी कुत्तों ने अद्वितीय साहस दिखाया। Balto की टीम को माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस के तापमान में बर्फीले तूफान के बीच यात्रा करनी थी और यही वह समय था जब Balto ने अपनी बहादुरी का परिचय दिया। Balto और उसकी टीम को भारी बर्फबारी, तेज हवाएं और माइनस चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट की ठंड का सामना करना पड़ा। यह यात्रा इतनी खतरनाक थी कि मार्गदर्शक कुत्तों के लिए खुद को संभालना मुश्किल हो रहा था। इस दौरान Balto ने 20 घंटे की कठिन यात्रा के बाद Balto और उसकी टीम ने आखिरकार नोम पहुंचकर जीवन रक्षक सीरम को सुरक्षित रूप से शहर तक पहुंचाया। उनकी यह यात्रा इतनी शानदार थी कि इसे सीरम रन या ग्रेट रेस ऑफ मर्सी के नाम से जाना गया। Balto की बहादुरी को देखकर लोगों ने उसे एक नायक मान लिया। नोम में पहुंचने के बाद उसे और उसकी टीम को न केवल प्रशंसा मिली, बल्कि पूरी दुनिया ने उनकी वीरता की सराहना की। उसकी कड़ी मेहनत और बहादुरी के लिए उसे श्रद्धांजलि स्वरूप एक प्रतिमा दी गई। यह प्रतिमा आज भी न्यूयॉर्क सिटी के सेंट्रल पार्क में स्थित है और पर्यटकों द्वारा देखी जाती है। Balto की कहानी एक प्रेरणा है, जो हमें यह सिखाती है कि साहस, निष्ठा और कड़ी मेहनत से किसी भी कठिनाई को पार किया जा सकता है।